कोन तोड़ेगा हार का सिलसिला आज होम ग्राउंड पर मुंबई इंडियंस से टकराएगी दिल्ली कैपिटल्स की टीममौजूदा सीजन में अभी तक सिर्फ दो टीमें ऐसी हैं जिन्हें एक भी जीत नसीब नहीं हुई है। ये टीमें हैं दिल्ली कैपिटल्स और मुंबई इंडियंस। दिल्ली ने हार की हैटट्रिक लगाई है तो वहीं मुंबई ने दो मैच गंवाए हैं, लेकिन अंक तालिका में सबसे नीचे चल रही इन दो टीमों में से आज किसी एक का खाता खुलना तय है, क्योंकि आज इन दोनों के बीच ही मुकाबला है। खल रही पंत की कमीः दिल्ली ने अपनी एकादश में लगातार बदलाव किए हैं, लेकिन टीम जीत की राह नहीं पकड़ पाई है। दिल्ली को अपने करिश्माई करसान और विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत की कमी साफ तौर पर खल रही है। उनकी गैरमौजूदगी में टीम बीच के ओवरों में रन गति में इजाफा करने के लिए जूझ रही है। मिल रही एकतरफा हारः दिल्ली को अब तक तीनों मैच में एकतरफा हार का सामना करना पड़ा है। उसे पहले मैच में लखनऊ ने 50 रन से हराया, जबकि अगले मैच में गुजरात टाइटंस के खिलाफ छह विकेट से शिकस्त झेलनी पड़ी। पिछले मैच में रॉयल्स के खिलाफ भी टीम को सत्तावन रन की करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा। वार्नर के वार में ताकत नहीं। सनराइजर्स से निकलकर दिल्ली पहुंचे डेविड वार्नर को कप्तान तो बना दिया गया है, लेकिन वह इस भूमिका में अभी तक असफल ही नजर आए हैं। उनके बल्ले से कुछ रन, तीन मैच में एक सौ अट्ठावन रन बने तो जरूर है, लेकिन ये रन इतनी धीमी गति से बने हैं कि इन्होंने सिर्फ हार का अंतर कम किया है। वो अब तक सिर्फ 117 के स्ट्राइक रेट से रन बना पाए हैं। बॉलिंग अटैक में धार नहीं, टीम की गेंदबाजी भी कमजोर नजर आ रही है। टीम पहले मैच में पांचों भारतीय गेंदबाजों खलील अहमद, मुकेश कुमार, चेतन सकारिया, कुलदीप और अक्षर पटेल के साथ उतरी, लेकिन ये प्रभाव छोड़ने में नाकाम रहे। एनरिच नॉर्जे भी उम्मीद पर खरे नहीं उतरे हैं। आमना सामना, कुल दिल्ली जीती पंद्रह, मुंबई जीती दिल्ली कैपिटल्स। David Warner, कप्तान, Prithvi Shaw, Mitchell Marsh, Rilee Rossouw, Sarfaraz Khan, Abhishek Porel, wicket keeper, Axar Patel, Lalit Yadav, Kuldeep Yadav, Khaleel Ahmed, Mukesh Kumar, impact players Chetan Sakariya, Yash Dhull, Manish Pandey, Rovman Powell. Mumbai Indians Rohit Sharma, कप्तान, Ishan Kishan, Cameron Green, Suryakumar Yadav, Tilak Varma, Tim David, Hrithik Shokeen, Piyush Chawla, Jofra Archer, Arshad Khan, Jason Behrendorff, impact players Shams Mulani, Nehal Wadhera, Arjun Tendulkar, Ramandeep Singh Buje से स्टार स्पोर्ट्स नेटवर्क और जियो सिनेमा पर पिच रिपोर्ट स्टार बैट्समैन हो रहे हैं फ्लॉप। दूसरी तरफ भारतीय कसान रोहित शर्मा की गेंदबाजों दोनों नाकाम रहे हैं। टीम के बल्लेबाज क्रम में रोहित के अलावा ईशान किशन, सूर्य कुमार यादव, कैमरन ग्रीन, तिलक वर्मा की नाबाद चौरासी रन की पारी को छोड़ दें तो दो मैच में उसका कोई डीएससी अगुवाई वाली मुंबई की टीम को भी अपने पहले दो मैच में एकतरफा हार का सामना करना पड़ा। मुंबई के भी बल्लेबाज और टिम डेविड और तिलक वर्मा जैसे प्रभावी नाम शामिल हैं। आरसीबी के खिलाफ बल्लेबाज 35 रन को भी नहीं छू पाया है। दिल्ली की पिच अमूमन थोड़ी धीमी रहती है, लेकिन बाउंड्री ज़्यादा बड़ी नहीं होने और आउटफील्ड फास्ट होने के कारण यहां तेजी से रन बनते हैं। टॉस जीतने वाली टीम पहले बैटिंग करना पसंद करेगी। इकहत्तर मैच खेले हैं दिल्ली कैपिटल्स ने कोटला के मैदान पर, उसे इकतीस में जीत दर्ज और उनतालीस में हार मिली है। एक मैच का परिणाम नहीं निकला। रन बना चुके हैं रोहित शर्मा अभी तक दिल्ली के खिलाफ। इन दोनों टीमों के बीच हुए मुकाबले में किसी बल्लेबाज द्वारा बनाए गए ये सर्वाधिक रन हैं।